कोरोना महामारी के बीच अब मौसमी बीमारियों ने भी अपनी दस्तक देनी शुरू कर दी है और इस बीमारी का नाम है डेंगू। कितनी खतरनाक है ये बीमारी कोरोना और साथ में डेंगू, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर रोमेल टिक्कू जी हैं, जो कि मैक्स हॉस्पिटल साकेत में डॉक्टर हैं। डॉक्टर रोमेल टिक्कू जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका पंजाब केसरी और Navodaya Times ग्रुप पर। सर, एक तो लोग पहले ही कोरोना की महामारी झेल रहे हैं, साथ में डेंगू, कितना मुश्किल है दोनों बीमारियों का एक साथ हो जाना?
Thank you जी। देखिए, इस सीजन में बारिशों के बाद डेंगू के पेशेंट्स बढ़ जाते हैं। सरप्राइजिंगली इस बार बहुत ज़्यादा नहीं है, बट अब आने लग गए हैं डेंगू के पेशेंट्स और दोनों के लक्षण एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। पहले एक हफ्ते में, पहले चार पाँच दिन तो सबको बुखार होता है, सर दर्द होता है, मगर कुछ डिफरेंसेस हैं दोनों में जिससे पता लग सकता है क्लिनिकली कि किसको डेंगू हो सकता है, किसको कोविड हो सकता है। देखिए, बुखार, सर दर्द, बदन दर्द तो दोनों में होता है, मगर डेंगू में तीन चार दिन के बाद फीवर कम हो जाता है और फिर उनको प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं। तो ब्लड टेस्ट करना सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहले दिन से ही पता चल सकता है किसको डेंगू है किसको नहीं है। उल्टियाँ आती हैं, लिवर इन्वॉल्वमेंट होता है, ब्लीडिंग के चांसेस होते हैं। कोविड में इनिशियली तो तीन चार दिन बुखार होता है, बट यूजुअली उसमें गला खराब, खांसी, रेस्पिरेटरी सिम्टम्स भी होते हैं। और पहले पाँच सात दिन तो वो भी ऐसे ही फ्लू की तरह नॉर्मली बिहेव करते हैं, मगर फिर उसके बाद उसमें लंग इन्वॉल्वमेंट होने का चांस होता है। मॉडरेट टू सीवियर केसेस में जिनमें निमोनिया आता है उनमें खांसी बहुत ज़्यादा होती है और अगर वो बढ़ गई तो सांस लेने में दिक्कत और रेस्पिरेटरी फेलियर हो सकता है। तो कोविड का मामला थोड़ा लंबा चलता है, एक से दो हफ्ते तक। डेंगू का एक हफ्ते में ही यूजुअली सात आठ दिन में ख़त्म हो जाता है। अब किसी को अगर दोनों इन्फेक्शन हो तो और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन होने के चांस हैं, स्पेशली अगर बच्चे हों या बुजुर्ग हों या जिन्हें मेडिकल प्रॉब्लम्स हो, डायबिटीज़ हो, हार्ट डिजीज़ हो, कैंसर पेशेंट्स हो, तो उन्हें यूजुअली हॉस्पिटल में भर्ती करना चाहिए, क्योंकि डेंगू का जो ट्रीटमेंट होता है वो कोई स्पेसिफिक नहीं होता है, उसमें फ्लूइड्स देने होते हैं, पानी चढ़ाना होता है क्योंकि डिहाइड्रेशन होती है, लिवर इन्वॉल्वमेंट होती है, प्लेटलेट्स चेक करने पड़ते हैं। हालांकि कोविड भी मिलता जुलता है, मगर कोविड में ये सब नहीं करना होता है। कोविड में आपको सीटी स्कैन चार पाँच दिन के बाद करना होगा, निमोनिया देखना होगा, स्पेसिफिक कुछ एक दो जो दवाइयाँ हैं वो देनी होती हैं, ऑक्सीजन और ऑक्सी, ऑक्सीमीटर से सैचुरेशन चेक करते रहना पड़ता है। तो कोविड ज़्यादा लंग रिलेटेड रेस्पिरेटरी इश्यूज में है और डेंगू थोड़ा सा ब्लड, प्लेटलेट्स और पेट की प्रॉब्लम्स, लिवर की प्रॉब्लम्स।
सर, लेकिन अगर जानना हो कि किसको कौन सी बीमारी है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? क्योंकि शुरुआती लक्षण आपने बताया कि दोनों के एक तरह से हैं, चार से पांच दिन, तो आदमी व्यक्ति या तो कोविड का टेस्ट कराए या फिर डेंगू का टेस्ट कराए।
देखिए, मेरे नज़र में तो अगर इस सीज़न में बुखार हो रहा है, तेज सर दर्द, बदन, तो दोनों टेस्ट करा लेने चाहिए। कोविड का टेस्ट तो करना ही करना चाहिए, क्योंकि कोविड जितनी जल्दी पता चले है उतना जल्दी हम थोड़ा एग्रेसिवली उसको ट्रैक करते हैं, पल्स ऑक्सीमीटर से सैचुरेशन देखते हैं, ब्लड टेस्ट करते हैं और हो सकता है कि निमोनिया हो जाए और फिर सीटी स्कैन करते हैं। और डेंगू में उल्टा पहले दिन से ही पता चल जाता है, वो भी ब्लड टेस्ट से ही पता चलता है। सो कोविड और डेंगू दोनों पहले दिन से ही अगर हम टेस्ट कर लें तो हमें पता चल जाएगा। और डेंगू का तो ब्लड टेस्ट होता है, कोविड का स्वॉब टेस्ट होता है। कोविड में कुछ ब्लड टेस्ट भी करने होते हैं। कोविड और डेंगू के दोनों टेस्ट एक साथ कर लें तो दोनों की रिपोर्ट आएगी, जो भी पॉजिटिव है अकॉर्डिंगली हम उसकी ट्रीटमेंट करेंगे।
हाँ सर, अब देखा जा रहा है कि कई लोगों में इस तरह की शिकायतें आ रही हैं कि उन्हें कोविड भी है और डेंगू भी है, तो ऐसे में उनके इलाज में कितनी मुश्किलों मुश्किल आती है एक डॉक्टर को?
देखिए, डेंगू में तो हमें फ्लूइड्स देने होते हैं, डिहाइड्रेशन नहीं होनी चाहिए, लिवर इन्वॉल्वमेंट होती है, कोई खास स्पेसिफिक दवा नहीं होती है। ये ब्लड टेस्ट ज़्यादा करने पड़ते हैं, दिन में एक दो बार मॉनिटरिंग करनी पड़ती है, पानी चढ़ाना पड़ता है, देखना पड़ता है पेट में प्लाज्मा लीक, पानी तो नहीं आ गया है, लंग्स में पानी तो नहीं आ गया है, ये पैरामीटर्स चेक करने होते हैं। और ट्रीटमेंट बेसिकली कुछ है ही नहीं, फ्लूइड ही देना है और पैरामीटर्स। कोविड में अलग ट्रीटमेंट है, उसमें हम कुछ एंटीबायोटिक्स भी देते हैं, वो कितना हेल्प करते हैं वो नहीं पता, बट देते हैं। स्पेसिफिक एंटीवायरल दवाइयाँ हैं जो हम देते हैं और मॉनिटर करते हैं, ऑक्सीजन लेवल्स देखते हैं, और अगर हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़ी तो फिर ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ सकती है, और फिर एंटीवायरल जो इंट्रावीनस देते हैं, और अब प्लाज्मा भी दे रहे हैं, स्टीरॉइड्स का बहुत बड़ा रोल है, तो ये एंटीकोआगुलेंट्स क्योंकि क्लॉट्स बन जाते हैं, तो अलग ही एक ट्रीटमेंट है। और बहुत ही सेकेंड वीक में कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, अलग तरह की दवाइयाँ, आईसीयू केयर, थोड़ा ज़्यादा मामला कॉम्प्लिकेटेड है और जानलेवा हो सकता है। डेंगू में भी हो सकता है, मगर डेंगू सात आठ दिन में ही खत्म हो जाता है।
मतलब उनके इलाज में सर दिक्कतों का तो सामना करना पड़ रहा होगा इस तरह के केस, क्योंकि
हाँ जी, हाँ जी, जिनको दोनों चीज़ें हो गई हैं उनमें तो ध्यान रखना है कि फ्लूइड कितना हो, बहुत ज़्यादा फ्लूइड देंगे तो लंग्स पे असर ना आए, अगर लंग्स में भी प्रॉब्लम है तो उनको उसको भी साथ साथ ट्रीट करना है, उसके लिए अलग दवाइयाँ हैं। तो दोनों को ब्लड टेस्ट भी करने हैं, सीटी स्कैन भी करना है, ऑक्सीजन लेवल्स भी देखने हैं, फ्लूइड बैलेंस भी देखना है, लिवर भी देखना है। सो है कॉम्प्लिकेटेड मामला और बेटर होता है कि ऐसे पेशेंट्स हॉस्पिटल में हो और उनको वहीं पर मॉनिटर किया जाए।
आ, सर अगर जैसे शुरुआती लक्षण अगर दिखाई दे तो क्या उसका घर पर रहकर इलाज संभव है?
देखिए, दोनों चीज़ें अगर हो तो to be on the safer side better है कि हॉस्पिटल में ही रखा जाए, क्योंकि कौन सी बीमारी कब कॉम्प्लिकेट हो जाएगी कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। पहले दो तीन दिन तो माइल्ड ही होती है यूजुअली डिजीज, बट वो जब धीरे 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 बढ़ जाती तो अचानक फीवर तेज हो जाता है, डेंगू में उल्टियाँ शुरू हो जाती हैं, पेट दर्द होता है, कोविड में सांस फूलना शुरू हो सकता है, अचानक हाई ग्रेड फीवर होता है, इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स बढ़ जाते हैं, तो उस टाइम पे फिर बेड ढूंढना, हॉस्पिटल की खोज करना, वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, कॉम्प्लिकेटेड होता है मामला। ये ज़्यादातर बच्चों और बुजुर्गों के लिए, यंग लोग तो फिर भी दो तीन दिन वेट कर सकते हैं, बट जिन्हें मेडिकल प्रॉब्लम्स हो, जो बुजुर्ग हो या बच्चे हो, उनको तो प्रोएक्टिव होके पहले ही हॉस्पिटल में एडमिट करना चाहिए, जिन्हें दोनों प्रॉब्लम।
बच्चे और बुजुर्गों के लिए थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है।
हाँ जी, बच्चों में डेंगू ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, कोविड तो सरप्राइजिंगली बच्चों में बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं कर रहा है, बट कर सकता है, पर दोनों चीज़ें हों तो बेटर है कि हॉस्पिटल में ही रहा जाए।
तो सर इस तरह के लोगों को किस तरह की सावधानी बरतनी चाहिए? क्या कुछ खान पान पर विशेष ध्यान देना चाहिए या फिर आप कुछ बताना चाहें कि इस बीमारी से कैसे बचा जा सकता है?
देखिए, खाने-पीने का तो बहुत ज़्यादा रोल नहीं है, डेंगू में पानी का बहुत ज़्यादा रोल है, डिहाइड्रेशन नहीं होनी चाहिए। तो जिन लोगों को डेंगू है उन्हें पानी बहुत ज़्यादा पीना चाहिए, घर पे मॉनिटर करना चाहिए, ब्लड टेस्ट डेली करने होते हैं, अपने डॉक्टर के साथ संपर्क में रहना चाहिए, उनको रिपोर्ट्स भेजनी चाहिए, अगर कुछ अलार्मिंग साइन्स हो तो वो बता देंगे एडमिट होना है नहीं होना है। कोविड में भी सेम चीज़ है, सैचुरेशन चेक करते रहो, ब्लड चेक करते रहो, अगर सांस फूल रहा हो, ऐसा कोई अलार्मिंग साइन हो, छाती में दर्द हो, तो अपने डॉक्टर्स को कॉन्टैक्ट कर लें। दोनों की अलग अलग तरह की प्रॉब्लम्स हैं। जहाँ तक डाइट का सवाल है, डाइट आप नॉर्मल घर का खाना खा सकते हैं, बाहर का तो वैसे भी आजकल कोई नहीं खा रहा, और हैवी खाना, तली हुई चीज़ें जो डाइजेस्ट करने में मुश्किल है वो अवॉइड करनी चाहिए। नॉर्मल दाल चावल रोटी सब्जी जो घर में बनता है वो सब खा सकते हैं, फ्रूट्स खा सकते हैं।
हाँ, ये मतलब डेंगू ना हो उसके लिए कुछ आप बताना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
देखिए, डेंगू के लिए तो कोई वैक्सीन वगैरह है ही नहीं, ना कोई दवा है। तो डेंगू से बचने के लिए अपने आसपास, घर के आसपास पानी नहीं होना चाहिए ठहरा हुआ, क्योंकि डेंगू का मच्छर वहीं से आता है। और जब आप बाहर निकलें अपने कपड़ों से ढक लें अपने पूरे बदन को, फुल स्लीव्स कपड़े पहने, और इंसेक्ट रेपेलेंट क्रीम वगैरह जो आती है वो फेस पे लगाएं, एक्सपोज एरियाज में लगाएं, ताकि अगर मच्छर काटे भी तो आपको प्रॉब्लम ना हो। और जब आप घर के अंदर आते हैं तो घर पे ध्यान रखें कि खिड़कियां दरवाजे बंद हो, स्पेशली मॉर्निंग इवनिंग में जब मच्छर अंदर आता है। घर के अंदर भी आप वो स्प्रेज वगैरह, मैट्स, नेट्स यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली आपको एक तो मच्छर की पॉपुलेशन कम करनी है तो घर के आसपास सफाई, और अगर मच्छर हैं भी तो उनसे बचना है, घर के अंदर एंट्री नहीं होनी चाहिए, अगर हैं भी मच्छर तो उनको मार देना है घर के अंदर। यही सावधानी आप रख सकते हो डेंगू में। कोविड में तो आपको लोगों से दूर रहना है, डिस्टेंस मेंटेन करनी है, हाथ साथ धोने हैं, और जब भी आप बाहर जाओगे तो मास्क लगाना है। जितना हो सके घर पे रहें, अगर ज़रूरी काम पे जाना है या दवाई लेने जाना है, ग्रोसरी के लिए जाना है, हॉस्पिटल जाना है, तो मास्क बिल्कुल लगा के रखें, उन्हें छेड़े नहीं मास्क को, और नीचे गले तक उतारे नहीं, बार बार उस, उसको हाथ नहीं लगाना है। एक बार मास्क लगाया घर से निकल के बस, फिर उसको हाथ नहीं लगाना है, अनलेस कोई इमरजेंसी हो, कोई पानी पीना हो, कोई दवाई लेनी हो, तब भी आप हाथ धो लें, फिर मास्क को निकालें। आसपास कोई नहीं होना चाहिए, पानी पी ले, चाय पी ले, जो भी, हाथ धो के फिर से मास्क लगाएं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम मास्क ढंग से लगाएंगे तो बीमारी काफी हद तक फैलने से हम रोक सकते हैं।
डॉक्टर रोमिल, एक ना मास्क को लेकर भ्रांति है, क्या मास्क लगाना घर में भी जरूरी है?
देखिए, घर में तो मास्क लगाना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि अगर घर पे ही हैं लोग सारे और बाहर नहीं निकल रहे हैं तो चांस उनको इन्फेक्शन का बहुत कम है। बट हाँ, अगर आपके घर पे बुजुर्ग हैं या कैंसर पेशेंट्स हैं या जिन्हें डायबिटीज़ हो या हार्ट डिजीज़ हो, हाई रिस्क पॉपुलेशन जो है, उन्हें आप थोड़ा अलग ही रखा करो। अगर अलग कमरा है तो उनको कोशिश करें कि जो लोग बाहर काम पे जा रहे हैं या काम करने कोई घर पे आ रहा है बाहर से डेली, उन उनसे दूर रखें उनको, और उनकी जब वो आसपास हो तो मास्क लगाएं, क्योंकि जो हाई रिस्क पॉपुलेशन है, एल्डरली और मेडिकल इश्यूज जिनको है, उन्हें अगर कोविड हो जाए तो उनमें कॉम्प्लिकेशंस होने के ज़्यादा चांसेस हैं, तो उनके सामने मास्क वगैरह लगा के रखें। बट जनरली घर पे मास्क लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है अगर घर पे ही सब लोग रहते हैं तो।
हाँ, एक आखिरी सवाल मेरा आपसे कि कोविड किसी को हो जाए या डेंगू हो जाए तो लोगों में तरह तरह की भ्रांति होती है, डरा देते हैं कि मौत हो सकती है।
ऐसे लोग जिन्हें इन दोनों बीमारियाँ, किसी को कोविड हो गया हो या किसी को डेंगू हो गया हो, उन लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे कि इतनी खतरनाक है ये बीमारियाँ, क्योंकि लोगों में भ्रम ज्यादा फैलाया जाता है, आपने देखा होगा इस तरह।
देखिए, जानलेवा तो दोनों बीमारियाँ होती हैं, बट पैनिक नहीं करना और डरना नहीं। अगर हमको पता हो पहले से ही कि क्या करना है तो किसी हद तक हम रोक सकते हैं बीमारी को कॉम्प्लिकेशंस करने से। डेंगू आज की डेट में अगर आपको फीवर हो रहा है तो आपको सतर्क रहना होगा कि ये डेंगू हो सकता है, कोविड हो। ये नहीं कि आप वायरल समझ के चार पाँच दिन निकाल लें, डॉक्टर को नहीं बताएं, खुद अपने दवाइयाँ लेते रहें और बाद में पता चला कि ये कोविड है या डेंगू और अब कॉम्प्लिकेशंस हो गई हैं। जैसे ही आपको बुखार हो जाए, आप ज़्यादा में ज़्यादा पैरासिटामोल की गोली लीजिए और अपने डॉक्टर से बात कर लिए, वो आपको बताए। जितनी जल्दी डायग्नोसिस होगा उतनी जल्दी आपको ट्रीटमेंट मिलेगा, उतनी जल्दी आपको ठीक होने में कम टाइम लगेगा। अगर एक बार कॉम्प्लिकेशंस हो गई या लंग इन्वॉल्वमेंट हो गई या मान लो डेंगू में प्लेटलेट्स बहुत कम हो गए या प्लाज्मा लीक हो रहा है, तब फिर मुश्किल होता है उसको वापस रिवर्स करना बहुत जल्दी। तो कॉम्प्लिकेशंस होने से पहले ही पकड़ना है उसको, वो आप तभी पकड़ सकते हो जब आप टेस्ट करोगे। और ऐसा नहीं है कि तीन चार दिन के बाद टेस्ट करना होता है। ये भी लोगों को जनरली लगता है कि बुखार आने के बाद वेट करना है चार पाँच दिन तब जाके पॉजिटिव, ऐसा नहीं होता। पहले दिन से ही आपको टेस्ट करना है, कोविड का भी और डेंगू का भी। Dengue N S one antigen and Covid P C R या एंटीजन भी पहले दिनों में पॉजिटिव आ सकता है। तो ये टेस्ट करने हैं पहले से ही, स्पेशली अगर आप एल्डरली हो, आपको मेडिकल प्रॉब्लम्स हो, क्योंकि जितना जल्दी आपको पता चलेगा उतनी जल्दी आप, आपको बताया जाएगा क्या करना है, दवाई दी, दी जाएगी, कॉम्प्लिकेशंस कम होंगी। तो फिर इसीलिए मोर्टेलिटी भी कम, क्योंकि अभी इतनी अवेयरनेस है, दवाइयाँ पता है क्या देनी है, किस चीज़ को लेके प्रॉब्लम हो सकती है, सैचुरेशन चेक करनी है, क्या करना है, सबको पता है। टीवी पे, मीडिया पे आप लोग इतना दिखा रहे हो, पेपर्स में आ रहा है, तो थोड़ा अवेयरनेस बहुत हो गई है अभी। और लोगों को भी ये समझना होगा कि किस बीमारी में क्या हो सकता है, कब हमें डॉक्टर से बात करनी है, क्या वार्निंग साइंस है, अलार्मिंग साइंस क्या है, छाती दर्द हो रहा है, सांस फूल रहा है कोविड में तो वो एक, एक अच्छा साइन नहीं होता है, मे बी सीटी स्कैन या हॉस्पिटलाइजेशन या ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी। अगर आप प्रोएक्टिवली डॉक्टर्स के साथ कॉन्टैक्ट में रहेंगे, आजकल वीडियो कंसल्टेशंस हो रही हैं, टेलीफोन पे आप इजी एक्सेस है, व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट में रहेंगे, वो पिकअप करेंगे डॉक्टर्स जल्दी साइंस। सैचुरेशन थोड़ा अर्ली डिप हो रहा है या वार्निंग साइंस, बहुत हाई ग्रेड फीवर है, पाँच सात दिन हो गए हैं, तो ये जल्दी ये पता चलता है कि कॉम्प्लिकेशन होने वाली है। वो आपको या तो एडमिट करेंगे, या तो आपका स्कैन करेंगे, या तो आपकी दवाई बदल देंगे। तो अगर ये सब करो, जल्दी करो, जल्दी is the key. अगर जल्दी पता चले, जल्दी ट्रीटमेंट हो, जल्दी आइसोलेशन हो, तो किसी हद तक हम कॉम्प्लिकेशंस रोक सकते हैं। जानलेवा हर किसी में नहीं होता है। अगर आप कोविड को भी देखें तो मोर्टेलिटी इंडिया की वन ऑफ the lowest है पूरे वर्ल्ड में, 1.6%। हालांकि ग्लोबल तो तीन परसेंट से ज़्यादा है और बाहर तो यूरोप में तो कुछ कंट्रीज में दस परसेंट से ज़्यादा है। तो अगर जल्दी पता चले तो हम प्रॉब्लम को रोक सकते हैं। इसलिए सतर्क रहना और जैसे ही फीवर आए डॉक्टर से कांटेक्ट करो। ये मत सोचो आप कि ये तो ये नहीं, क्योंकि मेरा गला खराब नहीं है इसलिए मेरे को कोविड नहीं है, क्योंकि मेरे को रैश नहीं आया इसलिए डेंगू नहीं है, ये सब नहीं होता। ये बीमारियां कोई रूल फॉलो नहीं करती हैं। सिर्फ डॉक्टर ही आपको बताएगा क्या करना है, क्या नहीं करना है, कौन सा, खुद टेस्ट नहीं करने, खुद दवाइयां नहीं खानी। डॉक्टर्स के साथ टच में रहिए, वो आपको इस बीमारी से बचा लेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर रोमिल, जो आपने बताया कि तमाम जानकारियां दी और कई महत्वपूर्ण बिंदु बताए जो कि लोगों को हम चाहेंगे कि आपकी जब ये वीडियो आज हम दिखाएं तो लोग इससे जागरूक हों और समय पर अपना इलाज कराएं। बहुत बहुत शुक्रिया सर, पंजाब केसरी Navodaya Times को अपना कीमती समय देने के लिए।
Thank you ji, thank you, धन्यवाद।